kitchen और घर का काम तो हम डेली ही करते हैं, लेकिन इनको करने के लिए अगर हम कुछ tips and tricks का यूज़ करें तो काम काफ़ी आसान हो जाता है, खुद के लिए समय भी निकाल पाते हैं। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो अपने फैमिली दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो का मैसेज आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो मेरा पहला टिप है अदरक को लेकर। तो विंटर सीज़न में अदरक का हम सभी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसमें हमें एक प्रॉब्लम आती है, जब हम इसको स्टोर करते हैं तो होता क्या है कि ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है, मतलब कभी-कभी तो सड़ भी जाती है। तो इसको हम कैसे स्टोर करें कि ये लंबे समय तक चल जाए? तो आपको क्या करना है, जो भी कंटेनर लेना है आप ले लीजिए और उसके बाद अदरक को हमें इस तरीके से रख देना है। इसके बाद हमें क्या करना है, बेकिंग सोडा लेना है और इसके ऊपर थोड़ा सा डाल देना है। फिर हमें अदरक ले लेनी है, अगर आपके पास ज़्यादा है तो आप इस तरीके से लेयर वाइज इसको लगा दीजिए और बेकिंग सोडा डाल दीजिए। इस तरीके से जब आप इसका लिड लगा के रखोगे ना तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, काफ़ी लंबे समय तक स्टोर रहेगा। तो बहुत ही बढ़िया सी ट्रिक है और बेकिंग सोडा तो हम सभी के घर में होता ही है, कुछ ना कुछ यूज़ तो हम इसका करते ही रहते हैं। तो इस तरीके से जब आप डाल के रखोगे ना तो अदरक बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। और जब आपको यूज़ करना है तो आप बेकिंग सोडा को इस तरीके से हटा दीजिए और अच्छे से वॉश करने के बाद आप इसको यूज़ भी कर सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। मेरा अगला टिप है गुड़ को लेकर। तो विंटर सीज़न में गुड़ का भी हम सभी इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोग इसकी चाय भी पीते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि इसमें हमें मिलावट का डर रहता है कि कहीं इसमें कोई मिलावट तो नहीं है। कभी-कभी तो इसमें कंकड़ पत्थर भी निकलते हैं। तो इसको हम कैसे चेक करें कि इसमें कोई मिलावट नहीं है? तो इसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ी सी गुड़ लेनी है और इसको ग्रेट कर लेना है। ग्रेट करने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा पानी लेना है एक कटोरी में और इस जो हमने गुड़ को ग्रेट किया है ना वो हमें इसमें डाल देनी है और इस तरीके से हमें इसको मिक्स करना है। अगर गुड़ अच्छे से इसमें मिक्स हो जाता है, मतलब मेल्ट हो जाता है, तो आप समझिए कि गुड़ जो है एकदम प्योर है। और आप देख ही सकते हो यहाँ पर आपको खुद से दिखाई दे रहा होगा कि इसमें कुछ भी कंकड़ वगैरह कुछ भी नहीं है। अगर आप गहरे बर्तन में कर रहे हो और आपको नहीं पता चल पा रहा है कि इसमें कंकड़ वगैरह है, तो आप क्या कीजिए, कोई भी बर्तन ले लीजिए और इसमें एक स्ट्रेनर की हेल्प से इसको स्टेन कर दीजिए। इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि इसमें जो है कोई मिलावट है या फिर नहीं है, या फिर कंकड़ पत्थर जो भी होगा वो सब निकल के बाहर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम गुड़ की प्योरिटी को चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको ये टिप पसंद आया है तो अपने फैमिली दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन टिप्स का बेनिफिट ले सकें और इनको यूज़ भी कर सकें। तो चलते हैं अपने अगले टिप की तरफ। मेरा अगला टिप है मटर को लेकर। तो इस समय मटर जो है काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में आ रहा है और जब भी हम मटर को छीलने बैठते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है और इस तरीके से छीलते हैं तो कभी-कभी हमारे नेल्स में भी लग जाता है, जिसकी वजह से पेन भी होने लगता है। तो इसको हम कैसे छीलें कि बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम टाइम में छिल जाए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी कॉटन का दुपट्टा या फिर कपड़ा ले लेना है और उसके बाद जो भी मटर हमें छीलनी है ना, इस पे हमें फैला देनी है इस तरीके से और ऊपर से हमें वापस से इस पे कपड़ा डाल देना है। तो इस तरीके से डालने के बाद हमें प्रेस को अच्छे से गर्म कर लेना है और गर्म करने के बाद हमें जैसे हम कपड़े प्रेस करते हैं ना, सेम वैसे ही हमें इसको प्रेस करना है इस तरीके से देखिए। और थोड़ा सा खोल के इसको इस इधर उधर चला देना है और उसके बाद फिर से हमें इसको प्रेस कर देना है। तो इस तरीके से जब हम करेंगे ना तो बहुत ही आसानी से हम मटर को छील पाएंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से प्रेस कर दिया है और ज़्यादा हमें नहीं करना है, बस इतना ही करना है कि इसके छिलके अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। तो देखिए यहाँ पर छिलके अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और मैंने एक ही हाथ से इसको जो है दबाया हुआ है और ये बहुत ही आसानी से टूट गया है इसका छिलका। तो मटर के दाने बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। देखिए एक ही हाथ से बहुत ही आसानी से मटर के दाने निकल रहे हैं। अगर आपको लगता है कि एक हाथ से हम नहीं पील कर पाएंगे तो आप क्या कीजिए, दोनों हाथों की हेल्प से भी कर सकते हो। तो कैसा लगा आपको ये मटर छीलने वाला आइडिया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जब हम इसको प्रेस करते हैं ना तो ज़्यादा हमें नहीं करना है। देखिए आप देख ही सकते हो कि मटर जो है बिल्कुल फ्रेश है, ज़्यादा हमने इसको नहीं किया है, बस इसके छिलके ही हमें सॉफ्ट करने हैं। तो इस तरीके से हम काफ़ी कम टाइम में काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में मटर को छील पाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ ये भी टिप आपको पसंद आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर टिप पसंद आया है तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस तरीके से अपने टाइम को बचा सकें। तो अगला टिप है अंडे को लेकर। तो जब भी हम अंडे को बॉईल करते हैं तो होता क्या है कि जब हम इसको छीलते हैं तो एक तो इसका पानी बहुत ज़्यादा गर्म होता है, तो इसको हम ठंडा करने के लिए रखते हैं जिसमें हमारा काफ़ी सारा टाइम वेस्ट होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इस पानी को हमें हटा देना है, जो गर्म पानी है ना इसको हमें हटा देना है। इसके बाद हमें क्या करना है, इसमें ठंडा पानी डाल देना है। तो इस समय विंटर सीज़न है तो मैंने नॉर्मल पानी यूज़ किया है और इतना पानी डालना है कि वापस से अंडे डूब जाएं। और इसके बाद हमें क्या करना है, जो भी अंडा हमें पील करना है ना, इसको सरफेस पे इस तरीके से चटका देना है और वापस से हमें पानी में डाल देना है। तो जितने भी अंडे आपको छीलने हैं ना, यही प्रोसेस आपको करनी है, चटकाना है और पानी में डाल देना है। तो इस तरीके से देखिए करने से बहुत ही आसानी से अंडे पील हो जाते हैं। मैं आपको छील के भी दिखा रही हूँ।
इस तरीके से देखिए कितनी आसानी से इसका छिलका उतर जाता है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। और इसमें हमने ठंडा पानी डाल दिया है जिसकी वजह से हम इसको आसानी से पकड़ भी पाते हैं। वैसे अगर गरम-गरम रहता है ना तो हम इसको छील भी नहीं पाते हैं और ठंडा होने के बाद इसका छिलका जो है चिपक जाता है तो अच्छे से पील नहीं हो पाता है। तो इस तरीके से जब आप चटका के वापस से पानी में डाल दोगे ठंडे पानी में तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम टाइम में ये छिल जाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये अंडे वाला टिप भी आपको पसंद आया होगा। और पानी और छिलका आप फेंक दीजिए। इस तरीके से आप काफ़ी कम टाइम में इनको छील पाओगे। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इससे रिलेटेड भी मैंने काफ़ी सारे वीडियो चैनल पे अपलोड किए हैं, आप जाके देख सकते हो। तो मेरा अगला टिप है मटर के छिलके को लेकर। तो मटर तो हमने छील ली, लेकिन हम क्या करते हैं, इनके छिलके को फेंक देते हैं, वेस्ट समझ के फेंक देते हैं, लेकिन इनका भी बहुत ही बढ़िया यूज़ है। तो आप क्या कीजिए, जो भी मटर के छिलके हो ना, तो आप इनको एक बड़े बर्तन में डाल दीजिए। इस तरीके से देखिए मैंने बड़ा बर्तन ले लिया है और इसमें हमें सारे छिलकों को डाल देना है। अब हमें क्या करना है, इसमें डाल देना है पानी। तो इस तरीके से देखिए मटर में छिलकों में हमें पानी डाल देना है और डालने के बाद हमें क्या करना है, इसको ऐसे ही छोड़ देना है। कम से कम हफ्ते भर के लिए इसको हमें छोड़ देना है। इससे क्या होगा, जितना भी मटर के छिलके का न्यूट्रिशन होगा ना, वो सारा का सारा पानी में आ जाएगा। और इस पानी को हमें यूज़ कहाँ करना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो इसको आपने डालना है अपने पेड़ों में, जो कि गमले वगैरह होते हैं ना, उसमें हमें डाल देना है। तो ये बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र का काम करता है। इस तरीके से हम वेस्ट चीज़ों का यूज़ करके अपना काफ़ी सारा पैसा बचा पाते हैं। तो इस तरीके से जब हम गमलों में खाद वगैरह लाते हैं ना, तो हमें बिल्कुल भी लाने की ज़रूरत नहीं होती है। इससे पेड़ बहुत ही बढ़िया से ग्रो करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। इसी तरीके के और वीडियो देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां से देख सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।